मौँ जिले में लगातार हो रही बारिश के बीच नगर छेत्र के ताजोपुर स्थित फातिमा स्कूल के बच्चों ने नगरवासियों को पॉलिथीन और पर्याविट के पती जागरुक किया जागरुक करने के लिए स्कूली बच्चों ने जुलूस निकाला नुकर नाटक किया पॉलिथीन के स्थान पर कैरी बेक सितमाल करने के साथ ही पेड लगाने के लिए भी जागरुक किया इसके साथ ही स्कूल परिशर में पौधे लगाए गए और नगर छेतर में कैरी बैक का वित्रड भी किया गया इस दोरान इस जागरुकता कारिकम में मुख्य अतिती रहे नगरपाल का अध्यक्ष मुहम्मद तयब पालिकी ने कहा कि साशन द्वारा पौलिथीन पर प्रतिबन लगा दिया गया है इसके लिए छात्रों ने जागरुक करने का काम किया इसके साथ ही पेड़ पौधे लगाने की भी अपील की गई इनके इस अभ्यान में नगरपाल का साथ है नगरपाल का द्वारा भी लोगों को पर्यावरण और पौलिथीन के प्रतिब जागरुक किया जाएगा वहीं स्कूल की छात्रा अकांचा पांडे ने अपील करते हुए कहा कि पर्यावरण पूरी तरह से दूशित हो गया है इसलिए सभी को जादा से जादा पेड लगाने के आविशक्ता है वहीं पौलिथीन का प्रयोग बहुत जादा हो गया है इसका प्रयोग रोकना सभी की जिम्मेदारी है इसलिए इसका प्रयोग रोक कर कैरी बेक इस्तमाल करने की जरूरत है वहीं स्कूल की प्रधाना ध्यापिका सिंध्यान ने कहा कि स्कूल के सभी छातरों को पर्यावरण और पॉलिटिम के प्रती जागरुक किया जा रहा है ताकि वह आगे अपने घर परवार के साथ ही समाज को जागरुक करने का काम कर सके क्योंकि अगर बच्चे जाकरुक रहेंगे तभी कोई अभ्यान सफल होगा अध्यापकों का कहना है कि अगर ऐसे ही सभी विद्यालेंगों को बच्चे अपने आपी स्कूल पढ़ने जाएंगे यहां क्रियेटिव माहौल है जिसमे स्कूल से दूर भागने के बजाए बच्चे खुद स्कूल जानब पसंद करने लगेंगे उन्होंने स्कूल में भी किया और यहां पर रैली निगाल करके जनता को वाइग कि हमारा जो पर्याबरण है वो दिन प्रदी दिन बहुत ज्यादा प्रदूशित हो जागा रहा है उसे उस तरदूशन को कम करने के लिए हमें जितना होसल के उतना पेड़ लगाना चाहिए लगाने क्जिए कि उससे जो औकूसिजन मिलती है वो हमारे पर्यवर्ड के लिए बहुत ज्यादा लाब्दा एक हो इंवर्मेंड डे स्लवारेशन किया है हमारे और बच्च connected जागुरूत हम लोग विद्ध्यालाई में सुरू करेंगे, वो ही बच्चे आगे चलकर अपना गर में, अपना आसपडोस में सब स्वच्चता का जागुरूत लोगों के लिए भी देखने करेंगे, और हर एक साल अम लोग ए एन्वार्मेंटे मनाते हैं.